पूर्पूर जिले के तस्सील लाटी से एक बड़ी ख़बर सामने आ रही है चार मंजिला मकान को अचानक आग लगी है क्या है पूरी बारदात हमारे साथ सरपंच है डूडू के हनसाजी इन से बात करने की कोशिश हम करेंगे कि आखिर किस तरह से ये आग लगी और कितना नुकसान जो है इस मकान को हुआ है सब्सक्राइब बाहु एक्सेस से बोल रहे हैं ये बताएं कि कोन सी जगा है ये और कितने मंजिल मकान है किस तरह की नुकसान जो है वो मकान को हुआ है नमश्कार भाई साब बड़ी दुख की बात है मुझूर हम सानाव शेरेली रेजिदेंट आफ खिल्टू पद्दर जो अचान का सुबा साथ है आठ बाई की बाकिया वो अपने शेती बाड़ी में काम का रहे है तो अचान का लाग लिए आग लागी और चारू चार मंजना जो मकान था चारूता फाग फैल गई और काफी लोग और पुलिस पार्टी और यहां आश्टियम भी मोक्रव पार गे लेकर लोगों को वहां पानी को ही नहीं था एक किलो मीटर अपने सिर्क से किलो मीटर उनका मखान है और वहां फाहर दरगेज नहीं सकता थ लोगों ने बड़ी मुशक्त की लेकर पानी वहां नहीं था और वो जो जितना भी चार मंजना जो मकान था वो अपना बिलकुल जल कर तबाह हो गया एक जो मालमेशी जिसमें रहता था थोड़ा सा एक चार गंडू पार था उसको लोगों ने बड़ी मुश्किल से बिचा जाया और रहने के लिए उसके लिए टेंट बगारा वो बस्ता उसका राश्र पानी वी बगारा बो जल कर रदाख हो गया और बड़ी दुख्ष की बात है अज़ाजी अज़ाजी बताएं कि क्या ये अकेले मकान था या इससे आग लगने से कई और भी मगानों को नुकसान पहुंचा है जिए उसके बाई का मगान साथ में था लेकर लोग काफी जमा हो गे थे और पर पर शासन जो हमारा था प्लीस पार्टी बगारा उसके बाद एक घैंटे के बाद आज़ें और डुडू भी बहां पहुंचा और बड़ी लोगों ने दुस्ते मगानों को जो उसके बाई के म जा सकता था लोगों ने महनत बहुत की लेकर वहां पानी भी मॉपके बार मजूद नहीं था नलके में थोड़ा बहुत पानी आता तो आग बजाव में नाकाम जाब होगे जी शुकरिया हनसाजी और ये थे सरपंच डुडू हनसाजी जो हमारे साथ फोन लाइन पर मजूद है इनका कहना है कि काफी कड़ी मशकत के बाद जो है आग पर काबू पालिया गया है लेकिन जो मकान चारवंजला जो है वो पूरी तरह से जलके राक हो गया फिलहाल कोई किसी की जान नहीं इस आग में गई है ना ही कोई व्यक्ति इसमें गाइल हो आ है लेकिन जीला परशासन के जो डूडू एजडियम है वो मोके पे पहुंचे है अब तारीफ करनी होगी जमुकुष्मी पूलीस के जवानों की जो की पैदल एक किलो मेटर का सफर करके वहां पहुंचे हैं लोकल्स लोगों के मदस से जो है इस आग पे काबू पाया गया है लेकिन नुकसान जो है एक पूरी चार मंजला मकान जो है वो पूरी तरह से जलके राक हो गया है कैमामान रोहित के साहरागेश वड्याल की ये खास रिपोर्ट